शुरू करते हैं। आज का हमारा टॉपिक है सीड, ठीक है। तो सीड क्या है, कैसे बनता है, अब इसको जानेंगे हम। सीड के अंदर क्या होगा, एम्ब्रियो। एम्ब्रियो कैसे बनता है ये तो आप ऑलरेडी देख चुके हो। देखो जाइगोट डिवाइड करेगा, जब जाइगोट डिवाइड करता है तो क्या बनाता है, एम्ब्रियो बनाएगा, ठीक है। तो एम्ब्रियो बनेगा, एम्ब्रियो का फॉर्मेशन सीड के अंदर हो चुका है पहले से ही। इसका मतलब क्या है, it means fully mature embryo is present inside the seed, ठीक है। किसके अंदर प्रेजेंट है, सीड के अंदर प्रेजेंट है। Now embryo को जब सूटेबल कंडीशन मिलेगी तो वो एक नए पौधे में सीडलिंग करेगा, सीडलिंग में इन्वॉल्व कर जाएगा, डेवलप हो जाएगा, ठीक है। लेकिन कब, सिर्फ और सिर्फ जब उसे सूटेबल कंडीशन मिलेगी। मैं एक स्टोरी की तरह आपको सुना रही हूँ ताकि आप लोगों को समझ में आए कि हम कैसे कनेक्ट करें लास्ट टॉपिक जो हमने पढ़ा था उसको आज के टॉपिक से कैसे कनेक्ट करें, ठीक है। तो अब देखिए, आपने एंडोस्पर्म तो पढ़ा था, राइट। एंडोस्पर्म क्या होता है? एंडोस्पर्म वो पार्ट होता है जो हम जाइगोट की डेवलपमेंट के लिए, जैसे ही जाइगोट डेवलप होके एम्ब्रियो बनेगा तो उसे न्यूट्रिशन की जरूरत होगी, होगी या नहीं होगी ग्रो करने के लिए, तो वो न्यूट्रिशन किस फॉर्म में मिलेगा, एंडोस्पर्म के फॉर्म में मिलेगा। सो एंजियोस्पर्म के अंदर एंडोस्पर्म जो है वो फर्टिलाइजेशन, सॉरी जाइगोट के डेवलप होने से पहले बनता है। क्लियर है मेरी बात? Now seed के अंदर एक्चुअली में एम्ब्रियो प्रेजेंट होता है और फर्टिलाइज्ड ओव्यूल ही सीड है। फर्टिलाइज्ड ओव्यूल, जब ओव्यूल फर्टिलाइजेशन होती है ओव्यूल के साथ तो क्या होता है, सीड बनता है। और जो सीड कोट होता है वो बेसिकली ओव्यूल के ही इंट्यूगमेंट्स, ओव्यूल की जो लेयरिंग थी, आपको याद है या नहीं है, हमने पढ़ाई की थी, हमने पढ़ा था लास्ट लेक्चर में कि ये अगर ओव्यूल है तो इसके बाहर और अंदर क्या होंगे, कुछ लेयरिंग होगी जिन्हें हम इंट्यूगमेंट्स कहते हैं, आउटर इंट्यूगमेंट और इनर इंट्यूगमेंट। तो देखिए जो ओव्यूल में सीड कोट, सॉरी सीड में जो सीड कोट बनता है, जो कवरिंग बनती है, वो और कुछ नहीं है, वो बल्कि क्या है, ओव्यूल के ही इंट्यूगमेंट। क्लियर है मेरी बात? ओव्यूल कन्वर्ट होके क्या बनाता है, ओव्यूल कन्वर्ट होके बनाता है सीड। और ओव्यूल की जो लेयरिंग थी, इंट्यूगमेंट्स जो थी, एक सेकेंड, जो इंट्यूगमेंट्स थी वो क्या बनाती हैं, वो सीड कोट बनाती हैं। तो अब आपको पता चल गया ना सीड कोट कहाँ से बनता है। क्लियर है मेरी बात? नाउ तो ओव्यूल ही सीड बनाता है, क्लियर है बिल्कुल। सो ओव्यूल का इंट्यूगमेंट सीड कोट बनाएगा, inner integument inner seed coat बनाएगा, outer integument outer seed coat बनाएगा। अब एक बात बड़ी ध्यान से सुनिएगा, जो इनर, इनर सीड कोट होता है उसे हम क्या कहते हैं, टेगमेन। ये मैं I guess आपको पहले भी बता चुकी हूँ पहले के लेक्चर्स में, तो आप लोगों को पता होना चाहिए कि मैं क्या चीज़ें यहाँ पर बोलने वाली, क्योंकि ये ऑलरेडी डिस्कस हो चुका है, ठीक है। और आउटर दो सीड कोट होते हैं ना, इनर इंट्यूगमेंट से इनर सीड कोट, ओव्यूल की आउटर इंट्यूगमेंट से आउटर सीड कोट बनता है। क्लियर है बिल्कुल। तो इनर सीड कोट को कहते हैं टेगमेन और आउटर सीड कोट को बोलते हैं यहाँ पर टेस्टा।
क्या बोलते हैं? टेस्टा। तो अब देखिए कभी कभी कुछ ओव्यूल्स में क्या रह जाता है? न्यूसिलस। जो देखो, मैंने क्या कहा था कि न्यूसिलस जो है, न्यूसिलस कंडीशन जो होती है, वो भी प्रेजेंट होती है, ठीक है? तो कई बार क्या होगा कि कुछ ओव्यूल्स में न्यूसिलस के रिमेन्स बच जाते हैं, यानी कि न्यूसिलस का कुछ पार्ट बच जाता है, ठीक है? और उन न्यूसिलस के रिमेन्स पार्ट को क्या बोलते हैं हम? पेरिस्पर्म। क्या बोलते हैं हम? पेरिस्पर्म। तो चलिए यहाँ से हम शुरुआत करते हैं। किसकी शुरुआत करेंगे अब हम? अब हम करेंगे सीड की शुरुआत, जो हम एनसीईआरटी के द्वारा पढ़ेंगे। इन एंजियोस्पर्म, बात किसकी हो रही है? एंजियोस्पर्म की। The seed is final product, ठीक है? सीड क्या है? सीड फाइनल प्रोडक्ट होता है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन का, यानी कि after the fusion of gametes क्या बनेगा? आपका जाइगोट बनता है, जाइगोट से एम्ब्रियो बनता है, और एम्ब्रियो के एम्ब्रियो किसके अंदर प्रेजेंट होगा? सीड के अंदर ही प्रेजेंट होगा। क्लियर है बिल्कुल? सो एंजियोस्पर्म में सीड जो है वो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन का फाइनल प्रोडक्ट होता है, वही लिखा हुआ है। It is often described as fertilized ovule, इसको हम फर्टिलाइज्ड ओव्यूल भी कहते हैं। Seeds are formed inside fruit, seed जो है वो कहाँ बनते हैं? फ्रूट के अंदर। जाहिर सी बात है, जो फल है फल के अंदर ही तो बनेगा सीड, ठीक है, फल के अंदर ही तो बनेगा। मैं आपको ऑलरेडी बता चुकी हूँ कि ओव्यूल कन्वर्ट होता है किसमें? आपका ये ओव्यूल था, ओव्यूल के बाहर क्या था? ओवरी। क्या था? ओवरी। तो ये ओवरी किसमें कन्वर्ट हो जाती है? फ्रूट में। किसमें कन्वर्ट हो जाती है? फ्रूट में। और ओव्यूल किसमें कन्वर्ट होता है? सीड में। क्या मेरी बात आपको समझ में आई? ओव्यूल कन्वर्ट होगा फ्रूट में और ओवरी, सॉरी ओवरी कन्वर्ट होगी फ्रूट में और ओव्यूल कन्वर्ट होगा सीड में। तो एक बात बताइए, फ्रूट कहाँ है? बाहर की तरफ है। और सीड कहाँ है? अंदर की तरफ है। ठीक है, मेरी बात समझ में आ गई? तो seeds are formed inside fruits. A seed typically consist of seed coat. अब एक सीड के पास क्या क्या होता है आप ये देखिए। पहली बात सीड कोट होती है। सीड कोट्स कहाँ से बनी है? बिल्कुल सही, ओव्यूल के लेयर से, ओव्यूल के इंट्यूगमेंट से, आउटर इंट्यूगमेंट से outer seed wall, outer seed coat बनी है और इनर इंट्यूगमेंट से इनर सीड कोट बनी है। आउटर को क्या बोलते हैं याद है? टेस्टा। इनर को क्या बोलते हैं? टेगमेन। क्लियर है बिल्कुल। नाउ उसके बाद क्या होता है? कॉटिलेडन होती है। आपको यहाँ डायग्राम में देखने को मिल रहा होगा, डायग्राम देखिए, ये कॉटिलेडन देखने को मिल रही है, सीड का ही डायग्राम है। क्लियर है। उसके बाद then आपको यहाँ पर ये वाला सीड का डायग्राम देखने को मिल रहा है जिसमें माइ, माइक्रोपाइल वाला एंड आपको देखने को मिल रहा है। क्लियर है बिल्कुल। और एक एम्ब्रियो का एक्सिस होता है, एम्ब्रियोनल एक्सिस होता है, जो हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं कि एम्ब्रियोनल एक्सिस के ऊपर वाला पार्ट यानी कि कॉटिलेडन के ऊपर वाला पार्ट एपिकोटाइल, नीचे वाला पार्ट हाइपोकोटाइल। क्लियर है। Now the cotyledons of the embryo, figure 2.15 का ए देखिए, ए देखिए, ये वाला डायग्राम आपको देखने को मिल रहा है। इसमें देखिए बाहर वाला पोर्शन क्या है, सीड कोट, सबसे बाहर क्या है, सीड कोट। उसके बाद जो अंदर वाला पार्ट है जो न्यूट्रिशन के लिए यूज होता है वो है एंडोस्पर्म। देन आपको यहाँ पर कॉटिलेडन देखने को मिल रहे हैं, दो कॉटिलेडन होते हैं। अब देखिए कॉटिलेडन का ऊपर वाला पार्ट होता है एपिकोटाइल और इसके नीचे वाला पार्ट है हाइपोकोटाइल। क्या है, हाइपोकोटाइल। तो हाइपोकोटाइल के पास क्या होता है, क्या होता है, रेडिकल, यानी कि रूट वाला पार्ट, रूट टिप। और कॉटिलेडन के ऊपर वाला पार्ट एपिकोटाइल जिसके पास होता है शूट एपेक्स। क्या होता है, शूट एपेक्स, ठीक है, यानी कि क्या होता है, शूट एपेक्स। क्लियर, मेरी बात समझ में आ गई, समझ में आ गई या नहीं आ गई, क्योंकि ये चीज हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है, इसलिए मैं थोड़ा सा आपको याद दिलाने की कोशिश कर रही हूँ कि हमने क्या पढ़ा है। उसके बाद the cotyledon of the embryo, जो कॉटिलेडन होते हैं, अब देखिए जिम्नोस्पर्म में सीड डायरेक्ट बनते हैं, मेरी बात बड़े ध्यान से सुनना। एंजियोस्पर्म में सीड जो है वो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन का फाइनल प्रोडक्ट होता है, यानी कि जब सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होगा तब सीड बनेंगे। लेकिन जिम्नोस्पर्म में सीड डायरेक्ट बनते हैं, जिम्नोस्पर्म में नेक्ड ओव्यूल होता है इसलिए नेक्ड सीड्स होते हैं, जबकि एंजियोस्पर्म में ओव्यूल ओवरी के अंदर होता है, तो इसीलिए ओव्यूल कन्वर्ट हो जाता है सीड में, और जो ओव्यूल के बाहर ओवरी थी वो ओवरी कन्वर्ट हो जाती है फ्रूट में, ठीक है। तो एंजियोस्पर्म में हमेशा आपको सीड फलों के अंदर मिलेगा, किसके अंदर मिलेगा, फल के अंदर, फ्रूट के अंदर, ठीक है। नाउ यहाँ पर बात की है इन्होंने कॉटिलेडन की, ठीक है, कि उनके स्ट्रक्चर डिफरेंट होते हैं। They can be generally thick, वो थिक हो सकते हैं, मोटे हो सकते हैं, और स्वोलन यानी कि थोड़े फूले हुए हो सकते हैं। किस लिए? क्योंकि उनके पास फूड रिजर्व होके रहता है, as in legumes. Cotyledons are generally leaves of embryo. क्या होती हैं? एम्ब्रियो की लीव्स होती हैं जिसके अंदर फूड स्टोर होगा, और जब एम्ब्रियो सीडलिंग में कन्वर्ट होगा तो उस फूड का वो इस्तेमाल करेगा, इसीलिए कॉटिलेडन वहां पर प्रेजेंट होती हैं और वो थोड़ी थिक और स्वोलन भी होती हैं। Now mature seed में भी, अब जो मेच्योर सीड है वो नॉन एल्ब्यूमिनस भी हो सकता है और एक्स एल्ब्यूमिनस। एक्स एल्ब्यूमिनस का मतलब है यहाँ पर आप एक्स को हटाइए, सिर्फ एल्ब्यूमिनस बोलिए। नॉन एल्ब्यूमिनस, एल्ब्यूमिनस भी हो सकता है और एल्ब्यूमिनस भी हो सकता है। अब मुझे बताइए कि नॉन एल्ब्यूमिनस सीड कौन से होते हैं, मैं आपको ऑलरेडी बता चुकी हूँ। नॉन एल्ब्यूमिनस, अब ये जो एंडोस्पर्म हमने लास्ट टाइम पढ़ा था, एंडोस्पर्म जो हमने पढ़ा था, इसका मतलब होता है एंडोस्पर्म वो पार्ट है जिसको खाकर, जिसको यूज करके कौन, कौन, बिल्कुल सही, जाइगोट डेवलप होगा एम्ब्रियो में और एम्ब्रियो आगे डेवलपमेंट एम्ब्रियो की होती है, ठीक है। तो ये फूड कहाँ से मिलेगा, एंडोस्पर्म के रूप में। अब कोई कोई एम्ब्रियो जब पूरा इसे खा जाएगी, यानी कि पूरा एंडोस्पर्म वो खा जाएगी, तो एंडोस्पर्म बचेगा ही नहीं, एंडोस्पर्म बचेगा ही नहीं। तो जब एंडोस्पर्म नहीं बचेगा तो उसे कहेंगे नॉन एल्ब्यूमिनस, क्योंकि एंडोस्पर्म का दूसरा नाम भी होता है एल्ब्यूमिनस, ठीक है। तो जब एंडोस्पर्म पूरा खा चुकी है, एम्ब्रियो जो है उसने पूरा एंडोस्पर्म खत्म कर दिया है, तो उसे बोलेंगे नॉन एल्ब्यूमिनस, क्योंकि एंडोस्पर्म तो बचा ही नहीं, ठीक है। और अगर कुछ पार्ट बच जाता है किसका, एंडोस्पर्म का, तो उसे बोलते हैं एल्ब्यूमिनस। तो एल्ब्यूमिनस में एंडोस्पर्म प्रेजेंट होगा, नॉन एल्ब्यूमिनस में एंडोस्पर्म एब्सेंट होगा। क्लियर है मेरी बात या नहीं? नाउ वही लिखा हुआ है यहाँ पर that non albuminous seed have no residual endosperm. जो नॉन एल्ब्यूमिनस सीड होते हैं उनके अंदर कोई भी बचा हुआ एंडोस्पर्म नहीं होता, पूरा एंडोस्पर्म जो है वो एम्ब्रियो खा चुकी होती है, कंज्यूम कर चुकी होती है, ठीक है। As it is completely consume during embryo development, यानी कि वो पूरी तरह से कंप्लीटली कंज्यूम कर लेती है, पूरी तरीके से खा लेता है embryo during the time of development, अपने विकास के टाइम पे, राइट। एग्जाम्पल है पी और ग्राउंडनट, मूंगफली वगैरह आपने देखी है ना, वो इसके एग्जाम्पल हैं। उसके बाद एल्ब्यूमिनस सीड, अब बात करते हैं एल्ब्यूमिनस सीड की। Albuminous seed retain a part of endosperm. जो एल्ब्यूमिनस सीड है, सीड है उसके अंदर एंडोस्पर्म का कुछ पार्ट बच जाता है क्योंकि वो कंप्लीटली कंज्यूम नहीं हो पाता है ड्यूरिंग द एम्ब्रियो डेवलपमेंट, जैसे कि हमें वीट के अंदर, मेज, बार्ले, कैस्टर, इन सब के अंदर देखने को मिलता है। क्लियर है बिल्कुल। उसके बाद ओकेजनली, ये लाइन मैं आपको ऑलरेडी बता चुकी हूँ, चलिए फिर से बता देती हूँ कि कई बार कुछ प्लांट्स में कभी-कभी हमें क्या देखने को मिलता है, हमें न्यूसिलस, न्यूसिलस का बचा हुआ पार्ट देखने को मिलता है। वही लिखा हुआ है रिमेनेंट्स ऑफ न्यूसिलस, ठीक है। न्यूसिलस क्या है मुझे बताने की जरूरत नहीं है ना आपको, ठीक है। सो जो न्यूसिलस है, जो आपको ओव्यूल था उसके अंदर न्यूसिलस जो था, उस न्यूसिलस का पार्ट बचा हुआ रह जाता है, ठीक है। तो ऐसे कंडीशन में उस परसिस्टेंट न्यूसिलस को हम क्या कहते हैं, पेरिस्पर्म। क्या मेरी बात आपको समझ में आ गई? देखो इसमें मैं क्या बताना चाहती हूँ कि कभी-कभी कुछ ओव्यूल्स में न्यूसिलस के रिमेन्स बच जाते हैं और उन न्यूसिलस के रिमेन्स को हम बोलते हैं क्या, पेरिस्पर्म। एग्जाम्पल दिया हुआ है ब्लैक पेपर, बीट, ठीक है। ये सब क्या है, ये सब एग्जाम्पल है। तो एनसीईआरटी के एग्जाम्पल्स को आप नंबर वन प्रायोरिटी पे रखोगे। क्लियर है मेरी बात? नाउ आगे क्या लिखा हुआ है, इंट्यूगमेंट्स ऑफ ओव्यूल। ओव्यूल के जो इंट्यूगमेंट्स होते हैं they harden as tough protective seed coat, ठीक है। मैंने क्या कहा था कि जो इंट्यूगमेंट है, ओव्यूल की जो बाहर की लेयरिंग होती है, आउटर इंट्यूगमेंट और इनर इंट्यूगमेंट, याद है ना हमने जब डायग्राम बनाया था तो पढ़ा था। तो ये जो इंट्यूगमेंट है ये कन्वर्ट हो जाती है as in a tough protective seed coat, seed coat के रूप में ये कन्वर्ट हो जाती है, ठीक है। Outer integument outer seed coat बनाती है, inner integument inner seed coat बनाती है। इनर सीड कोट को टेगमेन बोलते हैं, आउटर सीड कोट को टेस्टा बोलते हैं। क्लियर है बिल्कुल। अब इसमें देख लीजिए आप एक बार डायग्राम भी देख लीजिए, यहाँ पर दिख रहा है ना आपको सीड कोट, क्लियर है बिल्कुल। चलिए नेक्स्ट चलते हैं, एक second. Okay, now the micropyle remains as a small, uh, small pore in the seed coat. जो माइक्रोपाइल वाला एंड था ना, क्या कहा था मैंने? माइक्रोपाइल वाला जो एंड है वो यहाँ पर एज अ स्मॉल पोर, बहुत ही बारीक छेद के समान यहाँ पर रहेगा। किसके अंदर? सीड कोट के अंदर। और ये सीड कोट के अंदर क्यों है? सीड कोट के अंदर क्यों है? देखिए सीड कोट के अंदर माइक्रोपाइल का जो आ, छेद है, जो बारीक छेद है, वो इसलिए प्रेजेंट है ताकि ऑक्सीजन और वाटर की एंट्री हो सके इनटू the seed, seed के अंदर ड्यूरिंग the seed germination. जब सीड डेवलप कर रहा है, जब जर्मिनेट कर रहा है, तब उस सीड को माइक्रोपाइल एंड से क्या मिलता है? ऑक्सीजन और वाटर। क्लियर है मेरी बात? फैमिली ग्रेमिनी की बात अगर हम करें तो इसमें क्या होता है कि आ, चलो ये डायग्राम वाली बात है, ये मैं आपको बाद में बताऊंगी, लेकिन आप इतना ध्यान में रखना कि माइक्रोपाइल ऑफ ओव्यूल, ये लाइन जब ओव्यूल की बात हो ही गई है तो हम कर ही लेते हैं माइक्रोपाइल वाला पार्ट। अगर माइक्रोपाइल ओव्यूल का आपसे कोई पूछ रहा है और उसका फंक्शन कोई आपसे बोले तो उसका फंक्शन होता है कि वो पॉलन ट्यूब की एंट्री को कराता है, यानी कि पॉलन ट्यूब की एंट्री माइक्रोपाइल से होती है ओव्यूल के अंदर। लेकिन जो सीड का माइक्रोपाइल होता है, माइक्रोपाइल ऑफ सीड, सीड का जो माइक्रोपाइल होता है वो वाटर और ऑक्सीजन की एंट्री के काम आता है। तो दोनों माइक्रोपाइल एंड के काम अलग-अलग हैं। जब वो ओव्यूल के रूप में था माइक्रोपाइल तो किस किसका काम कर रहा था? पॉलन ट्यूब की एंट्री का काम कर रहा था। और जब वो ओव्यूल कन्वर्ट हो गया सीड में, सीड में, तो तब भी माइक्रोपाइल प्रेजेंट है, लेकिन अब वो वाटर और ऑक्सीजन की एंट्री के काम आता है। क्लियर है मेरी बात? बिल्कुल क्लियर है ना ये बात? चलिए उसके बाद आ, आगे चलते हैं। क्या लिखा हुआ है? एज the seed mature, जैसे ही सीड मैच्योर होगा its water content is reduced and seed become relatively dry. जैसे जैसे सीड मैच्योर होने लगता है उसका जो पानी की मात्रा है, जो अमाउंट है पानी का उसके अंदर, वो कम होने लगता है और सीड क्या है, वो सीड ड्राई होने लगता है। कितना मॉइस्चर बचता है? सिर्फ 10 से 15% मॉइस्चर ही बचता है किसके अंदर? सीड के अंदर, जैसे जैसे वो मैच्योर हो रहा है। The general metabolic, अब जब जैसे जैसे वो ड्राई हो गया, क्या हो गया? ड्राई हो गया, तो और क्या होगा? ड्राई होने के साथ साथ जो मेटाबॉलिक एक्टिविटी है एम्ब्रियो की वो भी कम हो जाएगी, वो भी कम हो जाएगी। क्लियर है बिल्कुल। जैसे ही प्लांट के अंदर सीड का फॉर्मेशन होता है तो सीड के अंदर वाटर का कंटेंट कम होने लगता है। जो सीड के जनरली आप अगर मुझसे पूछें कि ऐसा क्यों होता है, वाटर कंटेंट क्यों कम होता है, तो जो सीड को वैस्कुलर सप्लाई गई होती है वो सप्लाई धीमे धीमे कमजोर होने लगती है और वो और वाटर प्रोवाइड करना बंद कर देती है। क्लियर है बिल्कुल। इस स्टेज में हम बोलेंगे कि एम्ब्रियो जो है वो डोरमेंसी में चला गया है। किस में चला गया है? डोरमेंसी में। जब पानी का सप्लाई नहीं मिल रहा है किसको? सीड को, और वो ड्राई होने लग रहा है, तो इस कंडीशन को बोलेंगे डोरमेंसी कंडीशन। क्लियर है मेरी बात बिल्कुल। The embryo में enter a state of inactivity, inactivity की स्टेट में चला जाएगा which is known as dormancy. ठीक है, और अगर, अगर वो देखो डोरमेंसी में कब चला गया? जब उसे पानी नहीं मिल रहा था, जब वो ड्राई हो गया था। क्लियर है।
If favourable condition are available, अगर फेवरेबल कंडीशंस उनको मिलती हैं, क्या मिलती हैं? फेवरेबल कंडीशन जब उन्हें मिलेंगी तो डॉर्मेंसी, डॉर्मेंसी क्यों आई थी? क्योंकि पानी नहीं मिल रहा था, मॉइस्चर नहीं मिल रहा था, तो डॉर्मेंसी की कंडीशन आ गई। अब जैसे ही उनको फेवरेबल कंडीशन मिलेगी, किसको? सीड को, तो डॉर्मेंसी जो कंडीशन आई थी वो ब्रेक हो जाएगी, डॉर्मेंसी ब्रेक हो जाएगी और सीड से क्या निकलेगा? प्लांट। अब समझ में आया कि आप जो ये सीड फेंक देते हो इनमें प्लांट कैसे उगता है, ठीक है ना, क्योंकि वो ड्राई हो जाते हैं। सीड क्या हो जाते हैं? सीड जो है वो ड्राई हो जाते हैं और कुछ टाइम के बाद जैसे ही उन्हें उनकी फेवरेबल कंडीशन मिलती है, मॉइस्चर मिलता है, टेम्परेचर मिलता है, वो सब यहाँ लिखा हुआ है। देखो एडिक्वेट मॉइस्चर, मॉइस्चर मिला लगभग जितना होने चाहिए, ऑक्सीजन मिला, सूटेबल टेम्परेचर मिला, तो वो क्या करेंगे? वो जर्मिनेट करना शुरू हो जाएंगे और उनके अंदर से सीड में से प्लांट निकलेगा, ठीक है। अब देखो जैसे कि यहाँ पर लिखा हुआ है, चलो एक बार यहाँ पे हम देख लें, एक बार इस डायग्राम को देख लेते हैं, एक बार इंपॉर्टेंट डायग्राम है, राइट। इस डायग्राम को नहीं समझेंगे ना तो बहुत सारी चीजें जो है वो हम मिस कर जाएंगे, ठीक है। तो इस डायग्राम को समझते हैं। इस डायग्राम के अंदर देखिए बाहर वाली लेयर पेरिकार्प क्या लिखी हुई है, ये कौन सा डायग्राम है, क्या कोई मुझे बता सकता है? ये एक एंडोस्पर्मिक सीड का डायग्राम है, क्योंकि इसके अंदर हमें एंडोस्पर्म देखने को मिल रहा है, यानी कि एल्बुमिनस सीड का डायग्राम है, ठीक है। ये एक ग्रेन का दाना है, किसका दा-, दाना है? ग्रेन के दाने का डायग्राम बनाया हुआ है। आप इसमें देखिए आपको इसमें क्या-क्या देखने को मिल रहा है, ठीक है। ये किसका है? ग्रेन का दाना है, तो किस फैमिली को बिलोंग करेगा? फैमिली ग्रेमिने की बात करी जा रही है इसमें, ठीक है। जैसे कि आपके चावल हो गए, गेहूं हो गए, वो सब इसी में आते हैं। इनके अंदर क्या होता है, सिर्फ इस डायग्राम की बात कर रही हूँ, आप बस इसकी तरफ देखिएगा। इसके अंदर क्या होता है, जो फ्रूट वॉल होती है, जो फ्रूट की वॉल होती है, फलों की जो वॉल होती है और सीड वॉल यानी कि सीड कोट जो है वो आपस में फ्यूज हो जाते हैं और ये ऐसे फल होते हैं जिनके अंदर केवल एक ही सीड होगा। आपको याद है मैंने शुरुआत में आपको बताया था कि कई ऐसे प्लांट्स होते हैं जिनके ओव्यूल्स में, सॉरी, जिनकी ओवरी में सिर्फ एक ही ओव्यूल होगा। अगर एक ही ओव्यूल है तो एक ही फल बनेगा, ठीक है। तो इसके अंदर केवल एक ही सीड बनता है। क्लियर है मेरी बात? आपको यहाँ पर दिख-, देखने को मिल रही होगी कंडीशन। देखिए यहाँ पर जो आपकी फ्रूट वॉल है और सीड वॉल दोनों आपस में क्या हो गई हैं, फ्यूज हो गई हैं। एंडोस्पर्म आपको देखने को मिल रहा है, एक प्रोटेक्टिव शील्ड लाइक स्ट्रक्चर है जो क्या है यहाँ पर, स्क्यूटेलम। स्क्यूटेलम में आप यहाँ देख सकते हैं उसके ऊपर वाला पोर्शन है कॉलियोप्टाइल यानी कि एपिकोटाइल वाला पार्ट, प्लिम्यूल, और नीचे यानी कि शूट वाला, और नीचे वाला पार्ट जो है स्क्यूटेलम के नीचे वाला पार्ट जो है वो रेडिकल यानी कि रूट वाला पार्ट है, कॉलियोरहाइजा, ठीक है, हाइपोकोटाइल। क्लियर है मेरी बात बिल्कुल? तो ये diagram very very important, this diagram is very very important. ये डायग्राम कई बार खुद में ही नीट में आ चुका है और आपको इसको अच्छे से समझ के जाना है। और आप ये भी समझ लीजिए कि यहाँ पर फ्यूज्ड क्यों दिख रही है आपको वॉल्स, ठीक है। ऐसे फलों को हम बोलते हैं, ऐसे फल जिसके अंदर देखो, जिसके अंदर एक ही सीड होता है, ठीक है, जिनके अंदर एक ही सीड होता है, ऐसे फलों को हम क्या बोलते हैं, कैरियोप्सिस। क्या बोलते हैं? कैरियोप्सिस फ्रूट। और ग्रेन्स की फैमिली क्या होती है? ग्रेन्स की फैमिली होती है पोएसी, पोएसी और ग्रामिनी। ठीक है, ये आप याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट है। क्लियर है बिल्कुल, ग्रामिनी लिख लीजिएगा। उसके बाद चलिए हम आगे चलते हैं। हमने कहाँ पर चैप्टर को छोड़ा था? As ovules mature into seed, जैसे जैसे जो ओव्यूल है वो किस में मेच्योर होंगे? सीड में मेच्योर होंगे। क्या देखने को मिलेगा? ओवरी किस में कन्वर्ट हो जाएगी? फ्रूट में कन्वर्ट हो जाएगी। The ovary develops into fruit. Mostly plants में जब फ्रूट की डेवलपमेंट होती है तब जो उनका थैलेमस वगैरह है वो डीजनरेट कर जाता है। क्या कर जाता है? डीजनरेट कर जाता है। ये बात हो गई फॉल्स और ट्रू फ्रूट की, जो आगे आपको देखने को मिलेगा, फॉल्स फ्रूट और ट्रू फ्रूट। चलिए पहले यहाँ पर एनसीईआरटी देख लेते हैं क्या लिखा हुआ है। नाउ जैसे जैसे हम आगे बढ़ रहे हैं तो हम ये देख रहे हैं कि ओव्यूल किस में कन्वर्ट हुआ? सीड में। और ओव्यूल के बाहर क्या था? ओवरी, क्योंकि ओवरी के अंदर ही तो ओव्यूल था, तो ओवरी किस में कन्वर्ट हो गई? फ्रूट में, यानी कि फल में। That is the transformation of ovule, यानी कि ओव्यूल किस में कन्वर्ट हुआ? ओव्यूल किस में ट्रांसफॉर्म हुआ? सीड के अंदर। और ओवरी किस में कन्वर्ट हुई? फ्रूट के अंदर। इट इज प्रोसीड साइमल्टेनियसली, यानी कि एक साथ हो रहे होते हैं, ये दोनों प्रोसेस एक साथ हो रहे होते हैं, दोनों ही एक साथ कन्वर्ट हो रहे होते हैं। The wall of the ovary develop into the wall of fruit. ये आपको बता चुकी हूँ कि ओवरी की जो वॉल होती है वो किस में कन्वर्ट हो जाती है? फ्रूट की वॉल के अंदर, जिसको हम पेरिकार्प बोलते हैं। क्या बोलते हैं? पेरिकार्प बोलते हैं। जो फ्रूट है वो फ्लैशी भी हो सकता है, जैसे कि गुआवा के अंदर, ऑरेंज के अंदर, मैंगो के अंदर, इन सब के अंदर आपको कैसा देखने को मिलता है? फ्लैशी फ्रूट देखने को मिलता है। लेकिन कई बार आपको फ्रूट ड्राई भी देखने को मिलता है, जैसे कि ग्राउंडनट के अंदर, मस्टर्ड के अंदर, मूंगफली वगैरह के अंदर। ठीक है, कई सारे ऐसे फ्रूट्स हैं, they have evolved mechanism for dispersal of seeds. ठीक है, कई सारे ऐसे फ्रूट्स हैं जिन्होंने अपने मैकेनिज्म को इवॉल्व किया है ताकि वो अपने सीड्स को डिस्पर्स कर सकें, आसपास फैला सके, ताकि और प्लांट्स उनकी स्पीशीज के बने। Recall the classification of fruit, आप याद करिए जो आपने क्लासिफिकेशन किया था फ्रूट का, and the dispersal mechanism that you have studied in an earlier class, जो आपने पहले क्लासेस में पढ़ा है। किसको? कि सीड के डिस्पर्सल का क्या फायदा होता है। क्या फायदा होता है? देखो, अगर हम सीड को डिस्पर्स करते हैं, so dispersal is the transfer of the seeds away from the parent plant. Dispersal का मतलब क्या है कि हम सीड्स को कहीं और फेंक दें, पेरेंट प्लांट से दूर फेंक दें। ठीक है, अब इस डिस्पर्सल के फायदे क्या हैं? इससे क्या होगा, उस पर्टिकुलर एरिया में कंपटीशन नहीं बढ़ेगा, सेम स्पीशीज में खाने के लिए कंपटीशन नहीं बढ़ेगा, न्यूट्रिशन के लिए कंपटीशन नहीं बढ़ेगा, क्योंकि अगर पेरेंट प्लांट यहाँ पर है तो हमने सीड को यहाँ पर फेंक दिया, इतनी दूरी पर हो गए तो कंपटीशन न्यूट्रिशन के लिए होगा ही नहीं। क्लियर है बिल्कुल। नाउ उसके बाद increases chances of surviving winter, winter को सर्वाइव करने के ज्यादा चांसेस हो जाते हैं क्योंकि वो अलग-अलग दिशाओं में अलग-अलग जगह पे हमने डिस्पर्स कर दिए हैं। ठीक है, कॉलोनाइज न्यू हैबिटेट, नए नए हैबिटेट में वो चले जाते हैं तो नए तरीके से इवॉल्व कर लेते हैं और उसकी वजह से स्पीशीज का नंबर भी इंक्रीज हो जाता है। तो वही तो यहाँ पर बताया गया है कि सीड डिस्पर्सल के जो मैकेनिज्म है उससे क्या फायदे होते हैं, और वो फायदे मैं आपको बता चुकी हूँ, राइट। अब देखिए, मोस्टली जो प्लांट्स होते हैं By the time of by the time the fruit develop, जैसे जैसे फ्रूट डेवलप होता है ओवरी से, ओवरी से क्या बनता है, फ्रूट बनता है। जो दूसरे फ्लावर पार्ट्स होते हैं, जो फ्लावर के दूसरे पार्ट्स होते हैं, वो सब डीजनरेट करने लगते हैं और झड़ जाते हैं, फॉल ऑफ हो जाते हैं। हाउएवर कुछ ऐसी स्पीशीज हैं जैसे कि एप्पल, क्या हुआ, एप्पल, स्ट्रॉबेरी, कैश्यू, इनके अंदर जो इनका थैलेमस पार्ट होता है वो भी हेल्प करता है फ्रूट को बनाने के लिए, ठीक है। मोस्टली प्लांट्स में जब फ्रूट का डेवलपमेंट होता है तब थैलेमस वगैरह जो है वो डीजनरेट कर जाते हैं, लेकिन फॉल्स फ्रूट में जो दूसरे पार्ट होते हैं फ्लावर के वो फ्रूट को बनाने में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। क्लियर है? तो अब देखिए डायरेक्टली यहाँ पर डायरेक्टली ओवरी से नहीं बन रहा है, केवल ओवरी से जो आपका फ्रूट है वो नहीं बन रहा है, तो उसे हम कहेंगे फॉल्स फ्रूट, क्योंकि इसके अंदर ओवरी के अलावा हमने क्या कहा था, ओवरी कन्वर्ट होती है फ्रूट के अंदर। जब डायरेक्टली कन्वर्ट होगी ओवरी फ्रूट के अंदर तो बोलेंगे ट्रू फ्रूट। जब केवल ओवरी से बना होगा आपका फ्रूट तो उसे हम कहेंगे ट्रू फ्रूट। क्लियर है? लेकिन जब ओवरी के अलावा और दूसरे फ्लोरल पार्ट्स भी इन्वॉल्व होंगे इस रोल को बना, फ्रूट को कन, बनाने के लिए, फ्रूट को डेवलप करने के लिए, तो उसे कहेंगे फॉल्स फ्रूट। ठीक है, क्लियर है मेरी बात? So most fruits however develop only from the ovary. ठीक है, ज्यादातर जो फ्रूट्स हैं, कई फ्रूट्स हैं जो सिर्फ ओवरी से डेवलप करते हैं उन्हें ट्रू फ्रूट्स कहते हैं, और वो फ्रूट्स जो कि सिर्फ ओवरी से ही नहीं बल्कि फ्लावर के दूसरे पार्ट्स से भी डेवलप करते हैं, यानी कि दूसरे पार्ट्स भी रोल प्ले करते हैं उस फ्रूट को बनाने में, तो उसे कहेंगे false fruit. Although in most of the species, ज्यादातर स्पीशीज में फ्रूट्स जो हैं they are the result of fertilization. किसका रिजल्ट होते हैं? फर्टिलाइजेशन का रिजल्ट होते हैं। कई ऐसी स्पीशीज हैं, आप देखो यहाँ पे जिक्र होगा पार्थिनोकार्पिक फ्रूट्स का। किसका जिक्र होगा? पार्थिनोकार्पिक फ्रूट्स का। तो देखो जो फॉल्स फ्रूट और ट्रू फ्रूट जो मैंने आपको अभी बताए, उनका एक बार आप एग्जाम्पल देख लीजिए। एप्पल और स्ट्रॉबेरी, इसके अंदर आप देख सकते हैं ये वाला जो पार्ट है फ्रूट तो सिर्फ यही है, ये जहां पर आपको सीड देखने को मिल रहे हैं ना, सीड के बाहर की जो कवरिंग होती है, सीड किसके अंदर होता है? सीड, सीड होता है किसके अंदर? बिल्कुल सही, ओवरी यानी कि फ्रूट के अंदर। ठीक है, ओवरी के अंदर होता है ओव्यूल। क्या होता है? ओव्यूल। क्लियर है? ओवरी किसमें कन्वर्ट हुई? फ्रूट में। और ओव्यूल किसमें कन्वर्ट हुआ? सीड में। बार बार समझाती हूं ताकि समझ में आए। तो किसमें हुआ? अगर ओवरी के अंदर क्या था? ओव्यूल, तो फ्रूट के अंदर क्या होगा? सीड। ठीक है, सीड यहाँ है, सीड के बाहर वाला ये जो पार्ट है सिर्फ यही पार्ट है जो फ्रूट है। एप्पल की बात कर रही हूँ, एप्पल में सिर्फ यही पार्ट है जो फ्रूट है, बाकी ये सारा जो पार्ट है ये क्या है? थैलेमस। ये क्या है? थैलेमस। और आप क्या खाते हो एप्पल में? ये वाला पार्ट तो अलग ही निकाल देते हो, आप क्या खाते हो? थैलेमस ही खाते हो। तो इस फल को बनाने में, इस फ्रूट को बनाने में सिर्फ ओवरी ही नहीं बल्कि बाकी के पोर्शन, बाकी के जो आपके थैलेमस वगैरह है, ये सभी भी यूज होते हैं। फ्रूट के दूसरे पार्ट भी हैं जो फ्रूट, आ, फ्रूट को बनाने के लिए रोल प्ले करते हैं, ठीक है। तो ये थैलेमस वाला पार्ट है, यही तो खाते हो आप एप्पल के अंदर, ठीक है ना। तो अब इस सीड को आप खोल करके देखिए, यहाँ पर ये खोल करके देख लिया, और यहाँ पर इन्होंने क्या बता दी, इनकी लेयरिंग बता दी। एंडोकार्प यानी कि अंदर वाली लेयर, मीजोकार्प मतलब मिडल वाली लेयर। क्लियर है मेरी बात बिल्कुल। उसके बाद आप देखिए यहाँ पर ये थैलेमस पार्ट है और ये एक नहीं, ये बाहर वाला पार्ट तो आप खाते ही नहीं हो, ठीक है, अंदर वाला पार्ट खाते हो या फिर आप उसको पूरा भी खा सकते हो। तो एडिबल पार्ट आप देख सकते हो कि एडिबल पार्ट सिर्फ वो वाला पार्ट नहीं है जो डायरेक्टली ओवरी से कन्वर्ट हुआ है, थैलेमस वाला पार्ट भी यहाँ पर एडिबल है यानी कि ईटेबल है। क्लियर है मेरी बात बिल्कुल। तो लास्ट लाइन हमने क्या पढ़ी थी, although in most of the species यानी कि ज्यादातर स्पीशीज में जो फ्रूट्स हैं वो किसका रिजल्ट होते हैं, फर्टिलाइजेशन का, कि फर्टिलाइजेशन होगी तो फ्रूट्स बनेंगे, लेकिन ये बिल्कुल सही नहीं है, ठीक है। फ्रूट्स बिना फर्टिलाइजेशन के भी बन सकते हैं। कई ऐसी स्पीशीज हैं जिनके अंदर फ्रूट्स डेवलप होते हैं बिना फर्टिलाइजेशन के, और ऐसे फ्रूट्स को हम कहते हैं पार्थिनोकार्पिक फ्रूट। पार्थिनोकार्पी का मतलब है बिना फर्टिलाइजेशन के फ्रूट का विकास होना, फ्रूट का विकास होना, फ्रूट, फ्रूट का ग्रो करना, डेवलप होना by the help of hormones. किसकी मदद से? हार्मोन्स की मदद से। और ये हार्मोन्स कौन से कौन से होते हैं? लगभग ऑक्सिन होता है, जिब्रेलिन होता है। क्लियर बिल्कुल। Banana, banana is the natural example. Banana क्या है? बनाना एक ऐसा नेचुरल एग्जाम्पल है जो कि पार्थिनोकार्पिक फ्रूट है, जिसके अंदर सीड नहीं होता है। पार्थिनोकार्पी कैन बी इंड्यूस्ड। अब देखो पार्थिनोकार्पी यानी कि ऐसे फ्रूट हम कैसे बनाएं जो बिना फर्टिलाइजेशन के बन जाएं, ठीक है, ऐसे फ्रूट जो बिना फर्टिलाइजेशन के बन जाएं, ऐसे फ्रूट्स हम कैसे बनाएं? तो ये हम बना सकते हैं by the growth of, by, by the application of growth hormones. उन हार्मोन्स को यूज करके हम क्या कर सकते हैं, पार्थिनोकार्पिक फ्रूट को बना सकते हैं। कौन से हार्मोन? ऑक्सिन, जिब्रेलिन। जब बिना फर्टिलाइजेशन के फ्रूट डेवलप होगा, मतलब ओवरी, ओवरी को आप इवॉल्व कर रहे हैं तो ओव्यूल इवॉल्व नहीं हो पाएगा, तो ये ऐसे फ्रूट हैं जो पार्थिनोकार्पिक फ्रूट कहलाते हैं। वो सीडलेस होते हैं, उनमें बीज नहीं होता है। वही लिखा हुआ है, seeds of, offer several advantages. अब देखते हैं कि सीड के क्या एडवांटेजेस हैं। पार्थिनोकार्पिक फ्रूट तो समझ में आ गया कि बिना फर्टिलाइजेशन के फ्रूट बनता है, क्लियर है बिल्कुल, ठीक है। Example banana, banana is the natural example, banana is the natural example. कई सारे से पपीते आपने देखे होंगे, आप लेकर के आते हो उसमें बीज होते हैं, लेकिन जब पार्थिनोकार्पिक वे से उन्हें बनाया जाता है तो क्या होता है, वहां पर वो बीज नहीं होते हैं, ठीक है, क्योंकि बिना सीड के बनाए, बिना फर्टिलाइजेशन के उन्हें फ्रूट में कन्वर्ट कर दिया जाता है। और ये किस वजह से करा जाता है, हार्मोन्स के एक्टिविटीज, हार्मोन को उनके ऊपर एक्ट करा के, ठीक है। अब देखते हैं कुछ एडवांटेजेस लिखे हुए हैं यहाँ पर, किसके, किसके एडवांटेज लिखे हुए हैं यहाँ पर? सीड्स के, कि एंजियोस्पर्म के अंदर जो सीड्स बनते हैं उनका क्या मतलब है, क्या एडवांटेजेस है। Firstly since reproductive process such as pollination, जैसे कि पॉलिनेशन है और फर्टिलाइजेशन है, ये सभी इंडिपेंडेंट है वाटर के। फर्टिलाइजेशन के लिए भी पानी की ज़रूरत नहीं है और पॉलिनेशन के लिए भी पानी की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अब सीड ना कुछ एडवांटेजेस, एंजियोस्पर्म के अंदर सीड जो बनते हैं उसके एडवांटेजेस होते हैं कि सीड के बनने से, सीड के बनने से जीवन की संभावना बढ़ जाती है, क्योंकि सीड में डॉर्मेंसी प्रेजेंट होती है। क्या होती है? डॉर्मेंसी प्रेजेंट होती है, तो फेवरेबल कंडीशन है तो वो डॉर्मेंसी ब्रेक हो जाएगी और वो सीड जर्मिनेट कर जाएगा। अगर वो फेवरेबल कंडीशन नहीं मिली तो वहीं पड़ा रहेगा। कब तक पड़ा रहेगा? सालों साल तक पड़ा रहेगा, depend on the species. Species पे डिपेंड करता है कि कौन सी स्पीशीज का सीड है वो। क्लियर है बिल्कुल। तो वही यहाँ पर लिखा हुआ है, जैसे कि पॉलिनेशन हुआ, फर्टिलाइजेशन हुआ, ये सब पानी के ऊपर डिपेंड नहीं करते हैं। सीड फॉर्मेशन जो है वो ज़्यादा डिपेंडेबल है। सीड फॉर्मेशन डिपेंडेबल है किसके ऊपर? किसके ऊपर? बिल्कुल सही, वाटर के लेवल के ऊपर, और किसके ऊपर? टेम्परेचर के ऊपर, फेवरेबल कंडीशन के ऊपर। Also seeds have better adaptive strategy for dispersal to new habitats. Seeds के पास जो है बेटर स्ट्रेटजीज होती हैं कि वो अपने आप को डिस्पर्स कर सकें, यानी कि आसपास फैला सकें ताकि नए हैबिटेट्स में वो जाएं और वहां पर वो इवॉल्व करके अपनी नई स्पीशीज, मतलब उन्हीं स्पीशीज को लार्ज अमाउंट में बना सकें। अगर मैंगो का पेड़ यहाँ है तो मैंगो की आप गुठलियां जहां फेंकोगे वहां मैंगो का पेड़ उगेगा। जैसी डॉर्मेंसी वहां पर ब्रेक होगी वहां मैंगो का पेड़ उगेगा। तो मैंगो के पेड़ ने क्या किया, क्या किया उसने? उसने आपको फल दिया, फल आपने खाया, आपने सीड उसका फेंक दिया, सीड आपने फेंका, वहां पर नया मैंगो का प्लांट बन गया। तो नए हैबिटेट में या फिर थोड़ी और ज्यादा दूरी पर बनते हैं ये सीड, डिस्पर्स होते हैं और उसकी वजह से स्पीशीज जो हैं उसका नंबर बढ़ जाता है। और इनकी खुद की अपनी अपने तरीके होते हैं सीड को डिस्पर्स करने के लिए। और इससे क्या हेल्प मिलती है? It helps in, uh, the species in colonize in other areas, यानी कि दूसरी एरियाज में भी ग्रो करने का मौका मिलता है। क्लियर है बिल्कुल। As they have sufficient food reserve, क्योंकि उनके पास सफिशिएंट फूड रिजर्व होता है। Young seedlings are nourished until they are capable of photosynthesis. उनको तब तक नरिशमेंट प्रोवाइड की जाती है यंग सीडलिंग्स को जब तक वो फोटोसिंथेसिस करने के कैपेबल, यानी कि उनके अंदर फोटोसिंथेसिस करने की क्षमता नहीं आ जाती। The hard seed coat provide protection, ठीक है, इन्हीं यंग सीडलिंग्स को जो हार्ड सीड कोट है, क्या है सीड कोट, आउटर वाला टेस्टा, इनर वाला टेगमेंट। तो ये सीड कोट जो है जो उसको प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है किसको, यंग एम्ब्रियो को। Being products of sexual reproduction, क्योंकि ये सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के प्रोडक्ट होते हैं, they generate new genetic combination leading to variation. देखिए सेक्सुअल रिप्रोडक्शन का मतलब ही है वेरिएशन लेकर के आना, और ये सीड जो है ये होते ही हैं रिजल्टेंट ऑफ सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। तो क्या होगा, ऑब्वियस सी बात है वेरिएशन तो आएंगी ही आएंगी स्पीशीज में, ठीक है। So seed is the basis of our agriculture, हमारे एग्रीकल्चर का बेसिस है क्या, सीड। बिल्कुल सही है ये बात तो।
ठीक है। Dehydration and dormancy of mature seeds are crucial for storage of seed. ठीक है, जो डिहाइड्रेशन यानी कि पानी की कमी हो जाती है, डॉर्मेंसी की कंडीशन हो जाती है, ये इन सभी की वजह से हम, आ, जो सीड हैं उनको स्टोर करने में थोड़ी सी दिक्कत आती है। ठीक है, now sorry, dehydration and dormancy of mature seeds are crucial for storage of seeds which can be used as food throughout the year and also to raise crop in the next season. ये डिहाइड्रेशन और डॉर्मेंसी की जो कंडीशन है इसकी वजह से जो ये it will be crucial for storage, यानी कि फूड जो हम स्टोर करके रखते हैं, सीड को स्टोर करके रखते हैं ताकि उसे हम next time as a food use कर सकें। ठीक है, थ्रू आउट द ईयर उसको यूज कर सकें और पूरा क्रॉप नेक्स्ट सीजन में उससे हम उगा भी सके, उससे हम नई उसी स्पीशीज के और प्लांट्स को उगा सकें। ठीक है, कैन यू इमेजिन, क्या आप इमेजिन कर सकते हो एग्रीकल्चर को without, without what, without seed? Seed ना हो तो क्या आप एग्रीकल्चर को क्या कर सकते हो, इमेजिन कर सकते हो? या फिर और in the presence of seeds which germinate straight away soon after formation and can not be stored, या फिर ऐसे सीड जो कि बनने के तुरंत बाद ही जर्मिनेट हो तभी वो जर्मिनेट हो पाएँगे, अदरवाइज उसके बाद वो उनको स्टोर करके नहीं रख सकते आप, वो खराब हो जाएँगे, वो जर्मिनेट नहीं होंगे। तो क्या आप इस ऐसी कंडीशन में सर्वाइव कर पाओगे? क्या आप इमेजिन कर सकते हो कि इस तरीके से एग्रीकल्चर हो? How long do the seed remain alive? अब अगर हमने ये क्वेश्चन कर लिया है कि ऐसी चीज़ों के बिना, ऐसे सीड के बिना हम, ऐसे सीड के साथ हम नहीं रह सकते जो अभी बना है और उसको अभी जर्मिनेट होना है, वो ज़्यादा टाइम स्टोर नहीं हो सकता। ठीक है, तो अगर ये क्वेश्चन उठा है तो ये क्वेश्चन होना चाहिए कि कौन सा सीड कितने टाइम तक सर्वाइव कर सकता है। ठीक है, कब तक वो जिंदा रह सकता है आफ्टर they are disperse, जब वो डिस्पर्स हो चुके हैं, वो आसपास फैल चुके हैं। This period again varies greatly, ये पीरियड भी काफ़ी वेरी करता है अलग अलग रूप में। इन अ फ्यू स्पीशीज, कई स्पीशीज के अंदर जो सीड्स हैं वो अपनी वायबिलिटी कुछ मंथ्स, कुछ महीनों के अंदर ही खो देते हैं, यानी कि कुछ महीनों के अंदर अगर वो जर्मिनेट नहीं हुए तो वो ख़राब हो जाएँगे, वो आगे जर्मिनेशन नहीं होगा उनके अंदर। Seeds of a large number of species live for several year. ठीक है, ज़्यादातर मोस्टली जो आपकी स्पीशीज़ हैं उनके सीड जो हैं वो काफ़ी लंबे सालों तक रहते हैं, सालों तक सर्वाइव करते हैं। Now some seeds can remain alive for hundreds of year, कुछ ऐसे सीड्स भी होते हैं जो सौ सालों तक जिंदा रह सकते हैं। देयर आर सेवरल रिकॉर्ड्स, कई सारे रिकॉर्ड्स हैं of very old yet viable seed. काफ़ी सारे रिकॉर्ड्स हमें मिले हैं जो कि काफ़ी ओल्ड सीड्स के बारे में है, बहुत पुराने सीड्स हैं लेकिन अभी भी उनकी वायबिलिटी बरकरार है। वायबिलिटी मतलब कि अभी भी वो जर्मिनेट कर सकते हैं। ठीक है, the oldest is that of a lupin, Lupinus arcticus excavated from Arctic tundra. यहाँ से आर्कटिक टुंड्रा से हमें क्या मिला है, एक सीड मिला है जिसका नाम है ल्यूपाइन, ल्यूपिनस आर्टिकस अगर उसे बोले। ठीक है, the seed germinated and flowered after an estimated record of, ये जो सीड है ये जर्मिनेट हुआ है और इसके अंदर फ्लावर आया है कितने टाइम के बाद, दस हज़ार साल। दस हज़ार साल तक ये डॉर्मेंसी के अंदर रहा। किसके अंदर रहा? डॉर्मेंसी की कंडीशन, जहाँ पर इसे ना तो प्रॉपर मॉइस्चर था, बिल्कुल 10 से 15 परसेंट का मॉइस्चर था, बस उससे ज़्यादा मॉइस्चर नहीं था सीड के अंदर, फिर फेवरेबल कंडीशन नहीं थी। तो दस हज़ार साल तक ये कैसे रहा? डॉर्मेंसी कंडीशन में रहा और ये कन्वर्ट नहीं हुआ आगे, इसके अंदर सीडलिंग नहीं बना। क्लियर है बिल्कुल। रिसेंट रिकॉर्ड जो है वो है 2000 साल पुराने ओल्ड वायबल सीड का, जो किसका था? खजूर का, डेट पाम का। ठीक है, नाम है Phoenix dactylifera, which is discovered during the archaeological excavation at King Herod's palace. ठीक है, किंग हेरोड का जो पैलेस था, इस, इस राजा का जो पैलेस था, यहाँ पर हमें क्या मिला? 2000 साल पुराना सीड जो अभी भी वाइटेबल था, जो अभी भी जिसको जर्मिनेट कर सकते हैं। और किसका सीड था? खजूर का सीड था। तो ये इंफॉर्मेशन है जो ज़रूरी है और आपको जाननी इंपॉर्टेंट है। क्लियर है मेरी बात बिल्कुल। इसके बाद after completing a brief account of sexual reproduction of flowering plants, it would be worth attempting to comprehend the enormous reproductive capacity of some flowering plants by asking the following question. देखिए, अब आपने पूरा पढ़ लिया है कि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कैसे होता है flowering plants के अंदर, तो अब ये आपसे कुछ क्वेश्चन पूछेंगे, देखते हैं आप वो क्वेश्चन बता पाते हैं या नहीं, आप वो क्वेश्चन बता पाएँगे या नहीं। ठीक है, तो यहाँ पर इन्होंने पूछा है, देखो ये तो सारे क्वेश्चन है जो आपको आंसर करने हैं। ठीक है, how many ovules are present in an ovary, एक ओवरी के अंदर कितने ओव्यूल्स प्रेजेंट होते हैं? मोस्टली एक ही ओव्यूल प्रेजेंट होता है, लेकिन एक से ज्यादा भी ओव्यूल प्रेजेंट होते हैं। ठीक है, how many eggs are present in embryo sac, embryo sac के अंदर कितने एग प्रेजेंट होंगे? ऑब्वियस सी बात है एक ही एग प्रेजेंट होगा। ठीक है, how many embryo sac are present in an ovule, एक ओव्यूल के अंदर कितने एम्ब्रियो सैक होंगे? तो सीधी सी बात है एक ही एम्ब्रियो सैक होता है। ठीक है ना। उसके बाद how many ovaries are present in a typical flower, एक टिपिकल फ्लावर के अंदर कितनी ओवरी प्रेजेंट होंगी? अगर ओव्यूल ज्यादा है तो ओवरी भी ज्यादा हो सकती हैं। ठीक है, how many flowers are present on a tree, देख कितने सिंपल से क्वेश्चन है और एंड सो ऑन। ये सारे जो क्वेश्चन है ये बढ़ते जाएँगे और आप इनका आंसर देते जाओ, क्योंकि अब आपको पता चल गया है कि जो फ्लावर्स हैं वो कैसे रिप्रोडक्शन करते हैं। ठीक है, can you think of some plant, क्या आप कुछ प्लांट्स के बारे में सोच सकते हो जिनके अंदर the fruit contain very large number of seed, जिनके अंदर बहुत सारे, एक फ्रूट के अंदर बहुत सारे सीड्स होते हैं, क्या आप ऐसे कुछ प्लांट्स का नाम सोच सकते हो? ठीक है, इन्होंने चलो आपको सोचने का टाइम भी दे दिया और इन्होंने फिर आपको आंसर भी बता दिया। आंसर है ऑर्किड का फ्रूट। ऑर्किड का फ्रूट एक ऐसा कैटेगरी का फ्रूट है जिसके अंदर each fruit contain thousands of tiny seed, यानी कि एक फ्रूट के अंदर, ऑर्किड का एक फ्रूट जो है उसके अंदर आपको हजारों हजारों छोटे छोटे सीड देखने को मिलेंगे, डस्ट के समान। गाइस डस्ट के समान सीड प्रेजेंट होते हैं। मैंगो में देखा है एक ही सीड होता है, बड़ी सी गुठली होती है, ठीक है, लेकिन ऑर्किड के अंदर हजारों हजारों के पैमाने पर क्या प्रेजेंट होते हैं, सीड प्रेजेंट होते हैं, तो बिल्कुल धूल के समान। ठीक है, इतने सारे होंगे ऑर्किड का फ्लावर, ऑर्किड का फ्रूट इतना सा, उसके अंदर हजारों कैसे आएँगे, डस्ट के समान ही तो लगेंगे फिर वो। क्लियर है मेरी बात बिल्कुल।
नाउ उसी के साथ साथ similar in this, uh, in the case of fruit of some parasitic species, कुछ पैरासिटिक स्पीशीज भी है जैसे कि ऑर्बेंकिया ऑस्ट्रिगा, इसके अंदर भी आपको बहुत सारे number of, large number of seeds आपको देखने को मिलेंगे। Have you seen a tiny seed of ficus, क्या आपने फाइकस का छोटा सा सीड देखा है? अब ये तो इनके क्वेश्चन शुरू हो गए, ठीक है, ये सभी इनकी क्वेश्चन है जिनको आपको आंसर करने की कोशिश करनी है। तो I hope मैंने आपको बहुत अच्छे से समझा दिया कि सीड और फ्रूट कैसे बनता है, ठीक है। एक बार डा-, अ, हमारे इसमें देख लेते हैं जो हमारे नोट्स हैं सीड और फ्रूट के बारे में। तो देखते हैं सबसे पहले development of seed. It is the last stage, ये सेक्सुअल रिप्रोडक्शन का प्रोडक्ट होता है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की लास्ट स्टेज होती है किसके अंदर, एंजियोस्पर्म के अंदर, ठीक है। सीड्स जो है वो फर्टिलाइज्ड ओव्यूल होते हैं जो कि फ्रूट के अंदर बनते हैं। फ्रूट क्या होता है, fruit is, fruit is what, fruit is ovary. Ovary convert होकर किसमें बनती है, फ्रूट में कन्वर्ट होती है। सीड को, आ, सीड के अंदर क्या क्या होता है, सीड कोट होता है, जो क्या होता है ओव्यूल के इंट्यूगमेंट किसमें कन्वर्ट होते हैं, सीड कोट में कन्वर्ट हो जाते हैं, कॉटिलेडन और एम्ब्रियोनल एक्सेस। देखो मैं बस बोलती जाऊंगी क्योंकि मैं ऑलरेडी समझा चुकी हूँ, ठीक है, तो आपको नोट समझ में आए इसलिए मैं समझा रही हूँ एक बार और। सीड्स में भी एल्ब्यूमिनस, यानी कि अगर एंडोस्पर्म प्रेजेंट होगा तो वो एल्ब्यूमिनस सीड है, जैसे कि वीट और मेज में देखने को मिलता है। अगर एंडोस्पर्म एब्सेंट होगा, एंडोस्पर्म पूरी तरह कंज्यूम कर चुका है एम्ब्रियो, तो क्या होगा, non albuminous seed. Since it is consumed by the growing embryo, क्यों, because growing embryo जो है, एम्ब्रियो की जब डेवलपमेंट हो रही है तो वो एंडोस्पर्म को ही अपना न्यूट्रिशन मानता है, यानी कि एंडोस्पर्म उसका न्यूट्रिशन है, वो उसी को खा के ग्रो करता है। जब पूरा खा लेगा तो वो नॉन एल्ब्यूमिनस सीड हो जाएगा क्योंकि एंडोस्पर्म खत्म, ठीक है। और अगर पूरा नहीं खा पाया, कुछ पार्ट बच गया, तो उसे बोलेंगे एल्ब्यूमिनस, यानी कि एंडोस्पर्म प्रेजेंट। क्लियर है मेरी बात बिल्कुल। उसके बाद एग्जाम्पल भी दिया हुआ है, as it remains in pea and beans, ठीक है। और एल्ब्यूमिनस का example wheat and maize. Some seeds जिनके अंदर जैसे कि ब्लैक पेपर हो गया, वीट हो गया, इनके अंदर न्यूसिलस जो है उसके कुछ पार्ट्स बच जाते हैं। सो रिमेन्स जो होते हैं न्यूसिलस के, उन्हें हम पेरिस्पर्म बोलते हैं। द इंट्यूगमेंट, जो इंट्यूगमेंट होती है ओव्यूल की, वो हार्ड हो जाती हैं और वो किस में कन्वर्ट हो जाती हैं, क्या बना लेती हैं, सीड कोट बना लेती हैं। माइक्रोपाइल, अब माइक्रोपाइल का काम ओव्यूल के अंदर क्या था, पॉलन ट्यूब की एंट्री कराना, लेकिन सीड के अंदर माइक्रोपाइल का काम होता है ऑक्सीजन और वाटर की एंट्री कराना। एज it loses, जैसे जैसे मॉइस्चर खत्म होता जाएगा सीड का, सीड जो है वो डॉर्मेंसी में एंटर कर जाएगा। 10 से 15% ही क्या बचेगा, मॉइस्चर बचेगा। और अगर जब वो डॉर्मेंसी के अंदर एंटर कर चुका है, एंटर करने के बाद अगर उसको फेवरेबल कंडीशन मिली तो वो जर्मिनेट करेगा, अदरवाइज वो ऐसा ही पड़ा रहेगा। क्लियर है बिल्कुल। अब देख लेते हैं डेवलपमेंट ऑफ फ्रूट्स। फ्रूट्स की डेवलपमेंट कैसे होती है, तो ओवरी ऑफ फ्लावर, जो फ्लावर की ओवरी होती है वही आगे कन्वर्ट होती है किसमें, फ्रूट में। तो ये बच्चे बहुत कंफ्यूज होते हैं, बाहर ओवरी अंदर ओव्यूल, ये ओवरी कन्वर्ट हुई फ्रूट में।
ठीक है, ये ओव्यूल कन्वर्ट हुआ सीड में, तो कौन अंदर है कौन बाहर है? सीड अंदर है, फ्रूट बाहर है। क्लियर है मेरी बात बिल्कुल? ठीक है। और जो वॉल्स होती हैं ओवरी की वो ट्रांसफॉर्म हो जाती हैं in the walls of the fruit, जिसको क्या कहते हैं? पेरिकार्प। फ्रूट की वॉल को क्या कहते हैं? पेरिकार्प। फ्रूट जो है फ्लैशी भी हो सकते हैं, जैसे कि मैंगो, ऑरेंज, ठीक है, या फिर ड्राई भी हो सकते हैं, जैसे कि ग्राउंडनट और mustard. Now in some plants, कुछ प्लांट्स के अंदर जो फ्लोरल पार्ट होता है other than the ovary takes part in fruit formation. कई ऐसे प्लांट्स होते हैं जिनके अंदर सिर्फ ओवरी ही कन्वर्ट होकर फ्रूट नहीं बनाती है, ओवरी के अलावा और भी बहुत सारे पार्ट्स होते हैं उसी फ्लावर के जो फ्रूट फॉर्मेशन में पार्ट लेते हैं, पार्टिसिपेट करते हैं, जैसे कि एप्पल, जैसे कि स्ट्रॉबेरी। डायग्राम देखा ना अभी हमने एप्पल का, ठीक है। इनके अंदर क्या होता है, जो थैलेमस है वो कंट्रीब्यूट करता है क्या बनाने के लिए, फ्रूट को बनाने के लिए। इसको हम क्या कहेंगे, ऐसे फ्रूट जिनके अंदर सिर्फ ओवरी ही नहीं बल्कि उस फ्लावर के दूसरे पार्ट्स भी क्या बनाने के लिए हेल्प करेंगे, फ्रूट के फॉर्मेशन के लिए हेल्प करेंगे, तो ऐसे फ्रूट को बोलते हैं false fruit. Fruit that develop from the ovary, fruit जो डायरेक्टली ओवरी से बनते हैं उन्हें क्या बोलते हैं, ट्रू फ्रूट, ठीक है। कुछ फ्रूट ऐसे होते हैं जो विदाउट फर्टिलाइजेशन बनते हैं, ठीक है। पार्थिनोकार्पी का मतलब क्या बताया था, ऐसे फ्रूट्स जो कि बिना फर्टिलाइजेशन के बनते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं, पार्थिनोकार्पिक फ्रूट्स, ठीक है। और ये कैसे बनते हैं बिना फर्टिलाइजेशन के, with the help of hormones, auxin, gibberellin, ये सारे हार्मोन। एग्जाम्पल है, नेचुरल, नेचुरल एग्जाम्पल है बनाना। जो आपका वाटरमेलन है, वाटरमेलन को भी इसी तरीके से बनाया जाता है। उसके अंदर कई ऐसे वाटरमेलन आते हैं जिनके अंदर आपको सीड मिलेंगे ही नहीं देखने को, सीडलेस होता है वो, ठीक है, क्योंकि वो पार्थिनोकार्पिक मेथड से बनाया गया होता है, ठीक है। अब नेक्स्ट है एपोमिक्सिस एंड पॉलीएम्ब्रियोनी, इसको हम करेंगे नेक्स्ट पार्ट के अंदर, पार्ट नंबर एट जो कि लास्ट पार्ट होगा। उसके बाद हम लास्ट थर्टी वन ईयर्स के एमसीक्यू प्रैक्टिस करने वाले हैं of NEET, AIIMS and JIPMER, ठीक है। क्लियर है मेरी बात बिल्कुल? चलिए, तो आप लोग तैयार रहेंगे ना, तो कल इसका आएगा लास्ट पार्ट, और लास्ट पार्ट के आने के बाद आप लोग बहुत अच्छे से प्रैक्टिस करेंगे, सारे लेक्चर्स देखेंगे, then आपका संडे को इसका टेस्ट होगा। क्लियर है बिल्कुल? So guys with that's it, thank you so much, have a good day, bye bye.